हेलो बच्चों, welcome back to my another video. बच्चों, मैं परमजीत आपका Union Pathsala में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। बच्चों, आज हम sanskrit की क्लास करेंगे, ठीक है बच्चों। तो चलिए sanskrit में आज हम क्या सीखेंगे बच्चों, चित्र को देखकर आप अंदाज लगा सक रहे होंगे कि आज हम क्या सीखने वाले हैं, ठीक है बच्चों। तो बच्चों, आज हम sanskrit में सीखेंगे शरीर के अंगों के नाम, वो भी sanskrit में। किसमें सीखेंगे? sanskrit में सीखेंगे बच्चों, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बच्चों। सबसे पहले सिर। सिर को sanskrit में क्या कहते हैं? सिरह। क्या कहते हैं? सिरह, ठीक है, सिरह। उसके बाद है बाल। तो बाल को क्या कहते हैं बच्चों? केसः। के सह, ठीक है। उसके बाद है आँख। आँख, तो आँख को क्या कहते हैं? नेत्रम। नेत्रम, ठीक है बच्चों। उसके बाद है ललाट। तो ललाट को क्या कहते हैं? ल लाटम। क्या कहते हैं? ललाटम। नाक को क्या कहते हैं बच्चों? नासिका। क्या कहते हैं? नासिका, ठीक है बच्चों। मुंह, मुख को क्या कहते हैं? मुख को क्या कहते हैं? मुखम। क्या कहते हैं? मुखम, ठीक है। उसके बाद है गाल। गाल को क्या कहते हैं? कपोलः। कपोलः, ठीक है। उसके बाद है ठोड़। ठोड़ को क्या कहते हैं? चिबुकम। चिबुकम, ठीक है। उसके बाद आता है बच्चे, बच्चों, उसके बाद आता है स्कंध यानी कंधा, ठीक है, स्कंध, स्कंध, ठीक है। उसके बाद है छाती। तो छाती को क्या कहते हैं? वक्ष स्थलम। वक्ष स्थलम, ठीक है, वक्ष स्थलम, ठीक है बच्चों। उसके बाद आती है भुजा। तो भुजा को कहते हैं भुजः। भुजः, ठीक है। चलिए उसके बाद है कोहनी। कोहनी को क्या कहते हैं? कुपुरः। कुपुरः, कुपुरः, ठीक है बच्चों। उसके बाद है पेट। पेट को क्या कहते हैं? पेट को कहते हैं उदरम। क्या कहते हैं? उदरम। उसके बाद आता है कमर। कमर को क्या कहते हैं? कटी। क्या कहते हैं? कटी। उसके बाद है कलाई। कलाई को क्या कहते हैं बच्चों? मणिबंध।
मणिबंध। ठीक है बच्चों? उसके बाद है हाथ। तो हाथ को क्या कहते हैं? हस्तः। हस्तः। मैं लिखने के लिए क्या उपयोग कर रही हूँ? अपने हस्तः का। किसका उपयोग कर रही हूँ? हस्तः का उपयोग कर रही हूँ। और किसका उपयोग कर रही हूँ? उंगलियों का। किसका कर रही हूँ? अंगुल्यः। अंगुल्यः। ठीक है बच्चों? चलिए, उसके बाद है उरुह। उरुह मतलब जांग। उरुह क्या कहते हैं? उरुह कहते हैं। जांग को क्या कहते हैं? उरुह। उसके बाद आता है घुटना। घुटने को क्या कहते हैं? जानू। क्या कहते हैं? जानू। ठीक है। उसके बाद आता है पैर। तो पैर को क्या कहते हैं बच्चों? पादः। ठीक है, पादः। उसके बाद नाखून। तो नाखून को क्या कहते हैं बच्चों? नख। क्या कहते हैं? नखः। नखः। ठीक है। और उंगली को तो मैंने पहले भी आपको बता दिया। तो क्या है? अंग, अंगुल्यः। ठीक है बच्चों। और एक क्या छूट गया था बच्चों, वो है कंठा। ठीक है, तो इसको मैं यहाँ लिख देती हूँ, देखिए कंठ। ठीक है, तो कंठ को sanskrit में क्या कहते हैं? कंठः। क्या कहते हैं? कंठः। ठीक है, ठीक है बच्चों, मैंने यहाँ पे आपको शरीर के सभी अंगों के नाम sanskrit में अच्छी तरह से लिख कर बता दिए हैं। ठीक है, तो चलिए एक बार फिर से रिपीट करते हैं। क्या है? तो सिर को क्या कहते हैं बच्चों? सिरः। ठीक है, बाल को क्या कहते हैं? केशः। ठीक है, आँखों को क्या कहते हैं बच्चों? नेत्रम। ठीक है, उसके बाद है ललाट, तो ललाट को क्या कहते हैं? ललाटम। उसके बाद है नाक, तो नाक को क्या कहते हैं? नाक को, नाक को कहते हैं नसिका, नासिका। उसके बाद है मुख, मुंह को कहते हैं मुखम। ठीक है, उसके बाद है कपोलः, सुंदर सुंदर कपोलः, कपोलः को कहते हैं गाल, गाल को क्या कहते हैं? कपोलः। ठीक है बच्चों, उसके बाद है ठोड़, ठोड़ को क्या कहते हैं? चिबुकम। ठीक है, उसके बाद है स्कंध, स्कंध को क्या कहते हैं? कंधा, कंधा को क्या कहते हैं? स्कंध। ठीक है, उसके बाद है छाती, तो छाती को क्या कहते हैं? वक्षस्थलम। ठीक है, उसके बाद आती है हमारी भुजाएं, हमारी भुजाओं को क्या कहते हैं? भुजः। ठीक है, उसके बाद आता है कोहनी। कोहनी यहाँ है, देखिए कोहनी। कोहनी को क्या कहते हैं? कपूरः, ठीक है, कुपुरः, ठीक है। उसके बाद आता है पेट। तो पेट को क्या कहते हैं? पेट को कहते हैं उदरम, ठीक है। उसके बाद है कमर। कमर को क्या कहते हैं बच्चों? कटी। क्या कहते हैं? कटी। उसके बाद आती है कलाई। तो कलाई को क्या कहते हैं? मणिबंध, मणिबंध। उसके बाद आता है हस्त। हस्त को हाथ, हाथ को क्या कहते हैं? हस्तः, ठीक है। उसके बाद आती है उंगलियां। उंगली को क्या कहते हैं? अंगुल्यः, ठीक है। उसके बाद आता है जांघ। क्या आता है? जांघ। उसको क्या कहते हैं? उरुह, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्या है? घुटना। घुटने को क्या कहते हैं? जानू, ठीक है। उसके बाद बच्चों आता है हमारा पैर। पैर को sanskrit में क्या कहते हैं? पैर को sanskrit में कहते हैं पादः, ठीक है। उसके बाद है नाखून, ठीक है। नाखून को क्या कहते हैं? नखः। उसके बाद फिर से क्या है? उंगलियां। पैरों की उंगलियां। पैरों की उंगलियां को क्या कहते हैं? वही अंगुल्यः, ठीक है बच्चों। और कंठ को क्या कहते हैं? तो कंठ को बच्चों कंठः, ठीक है। तो चलिए, मैंने यहाँ पे आपको मनुष्य के शरीर के सभी अंगों के नाम मैंने आपको अच्छी तरह से sanskrit में लिख लिख कर अच्छी तरह से बच्चों आपको मैंने समझाने का प्रयास किया। आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है बच्चों तो कमेंट में ज़रूर बताइए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें, ठीक है। अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ठीक है बच्चों। तो मैं परमजीत आप लोगों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ। आज की वीडियो में इतना ही बच्चों। वीडियो देखने के लिए thank you so much, bye bye.